केंद्रीय मंत्री Ashwini Choubey ने Lalu Prasad Yadav पर जमकर हमला बोले और उन्होंने कहा कि Yadav में अगर किसी का विकास हुआ है तो सिर्फ Lalu Prasad Yadav के परिवार का और Tejashwi Yadav का, Tejpratap Yadav का और मीसा भारती का। Lalu Prasad Yadav ने यादवों को ठगने का काम किया है। Lalu Prasad Yadav ने यादवों के साथ अन्याय किया है। Lalu Prasad Yadav ने यादवों को कहा कि तुम पढ़ लिख कर क्या करोगे, तुम्हें तो दूध ही बेचना है। अगर Yadav में किसी का विकास हुआ है तो सिर्फ Lalu Prasad Yadav और Tejashwi Yadav, Tejpratap Yadav और मीसा भारती का। ऐसा हम नहीं बल्कि केंद्रीय मंत्री Ashwini Choubey कह रहे हैं। और पूरी तरीके से Lalu Prasad Yadav पर और RJD पर हमलावर दिखे। उन्होंने आज साफ तौर पर कह दिया कि Lalu Prasad Yadav पूरे यादवों की अगर बात करते हैं तो सिर्फ Yadav यानी कि Lalu Prasad Yadav के परिवार का ही विकास क्यों हुआ है। देखिए, Bihar में जातीय जनगणना के बाद एक बात जब तय हुआ कि Yadav की संख्या चौदह प्रतिशत है, उसके बाद से Bihar में यादवों के ऊपर अब खूब राजनीति हो रही है। अभी तुरंत भाजपा ने Yadav मिलन समारोह में किस तरीके से इक्कीस हजार यादवों को संकल्प दिलाए, ऐसा अब कहा जा रहा है और खबरें सामने निकल कर आई और भाजपा के तरफ से दावा किया गया कि इक्कीस हजार Yadav राजधानी Patna के बापू सभागार में पहुंचे थे और उन्हें संकल्प दिलाया गया। और आज Ashwini Choubey यह भी कह रहे हैं कि 2024 के लोकसभा चुनाव में यह भी तय हो जाएगा कि Yadav किसके साथ है, यदुवंशी किसके साथ है, Lalu Prasad Yadav के साथ या फिर BJP भाजपा के साथ। देखिए, आज पूरी तरीके से केंद्रीय मंत्री Ashwini Choubey Lalu Prasad Yadav, Tejashwi Yadav, Tejpratap Yadav और मीसा भारती के नाम लेकर साफ तौर पर कह रहे हैं कि पूरी अगर देखिए Yadav समाज के साथ अन्याय Lalu Prasad Yadav ने किया। अगर Lalu Prasad Yadav केवल अपने परिवार को ही आगे बढ़ाए, Lalu Prasad Yadav Yadav को कहे कि पढ़ लिख कर क्या करोगे, दूध ही तो तुम्हें बेचना है। देखिए, Ashwini Choubey के इस बयान के बाद अब Bihar में खूब चर्चा हो रही है। हालांकि 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले अब यादवों पर Bihar में खूब राजनीति हो रही है, क्योंकि संख्या यादवों की 14 प्रतिशत है।
बहुत बड़ी संख्या यादवों की है, तो जाहिर सी बात है Yadav 2024 के लोकसभा चुनाव में बहुत बड़ा महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं।